हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं बनाने वाली हूँ कच्चे आम की एक बहुत ही टेस्टी रेसिपी, जो कि आप बना के सालों साल स्टोर भी कर सकते हैं। तो उसके लिए यहाँ पर मैंने 400 ग्राम कच्चे आम लिए हैं। तो सबसे पहले इस आम के छिक्कल को हम निकाल देंगे, फिर हम यहाँ पर आम को कद्दूकस कर लेंगे इसी तरीके से, और इसके अंदर जो गुठली है वो हम हटा देंगे। तो यहाँ पर सारे आम कद्दूकस हो गए हैं। तो ये करीब साढ़े तीन सौ ग्राम है। तो हम क्या करेंगे, एक बर्तन में सारे कद्दूकस किए हुए आम को ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब हम इसमें डेढ़ सौ ग्राम के लगभग चीनी ऐड कर देंगे और सौ ग्राम गुड़ ऐड करेंगे। आप चाहें तो एक ही चीज़ या चीनी गुड़ ले सकते हैं, पर दोनों जब हम डालते हैं तो इसका एक अलग ही टेस्ट आता है। तो हम थोड़ी देर के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। हम इसके लिए एक मसाला तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है। तो आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच मेथी दाना, एक चम्मच सौंफ और आधा चम्मच अजवाइन, दो तीन लौंग और पाँच छः काली मिर्च लेकर इसको भून लेंगे। हमें इतना ही भूनना है जब तक इसमें एक सौंधी खुशबू आने लगेगी, बस हमें इतना ही भूनना है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और एक मिक्सी जार में डालकर इसको हम पीस लेंगे। बहुत ज़्यादा हमें इसको बारीक नहीं करना है, बस थोड़ा दरदरा ही पीसेंगे। तो अब हम जो ये मिला के आम और गुड़ चीनी रखा था उसमें थोड़े पानी रिलीज हो गए हैं। तो अब हम इसको गैस पे चढ़ा देंगे। गैस को धीमी गैस पे हम इसको पकाएंगे। फिर आराम से ये जो चीनी है और गुड़ दोनों गल जाएंगे और हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो आधा चम्मच काला नमक, आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर बहुत ही बढ़िया आता है, और आधा चम्मच यहाँ पर मैं हल्दी पाउडर ले रही हूँ और जो मैंने मसाला भून के रखा था उसको डाल देंगे। अगर आप थोड़ा तीखा खाना चाहते हैं तो यहाँ पर आप आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। तो अब हम इसको पका लेंगे। हमें तब तक पकाना है जब तक इसमें एक तार तक न बनने लगे। जब एक तार बनने लगेगा तो हम गैस को बंद कर देंगे। आ, मैंने यहाँ पर आधा चम्मच सादा नमक भी डाल रही हूँ। अब इन्हें मीडियम गैस पर इसको आठ से दस मिनट पका लेंगे। आप देख सकते हैं ये परफेक्ट बन गया है। अब हम इसको चेक कर लेते हैं कि इसमें तार बनने लगा है या नहीं। तो एक तार बनने वाला है, तो हम इसी स्टेज पे बंद कर देंगे, क्योंकि जब तक ये ठंडा होगा तब तक ये अच्छे से तार बन बन जाएगा। तो हमें बस यहाँ तक ही पकाना है। अब हम इस गैस को बंद करके और ठंडा होने तक इसको रख देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तो आप एक कोई ग्लास के जार में इसको ट्रांसफ़र कर लें और एक साल तक फ्रीज में या आप बाहर भी इसको रख सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। आप इसे पराठे के साथ, रोटी के साथ, किसी के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आज की रेसिपी अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलते हैं कोई नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।